Hey guys, welcome और welcome back to my channel styling with R J. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ व्लॉग जिसमें मेरे यहाँ गेस्ट आने वाले हैं। तो मैं क्या बना रही हूँ और जो भी बनाऊँगी आपके साथ शेयर करूँगी। तो मैं बनाने जा रही हूँ राजमा, और यहाँ पे सब तड़का मैंने काट लिया है और मसाला वगैरह भी तैयार कर लिया है। प्याज को मैंने पीसा भी है, साथ ही टमाटो प्योरी भी मैंने तैयार की है। तो video को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले आ गया जीरा, फिर प्याज का तड़का और सारे मसाला वगैरह ऐड कर दिया, एंड then rajma add कर दिया है, सिंपल। आ, तो ये पूरे खाने की थाली हमारी आ गई और राजमा देखने में बहुत अच्छा लग रहा था, साथ ही खाने में बहुत टेस्टी था। इसके बाद में हम पूरी फैमिली चले गए थे खा पी के घूमने, और मौसम भी उस दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, बारिश का मौसम था और गुप्तार घाट पे बारिश के टाइम पे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इसके बाद ये डे टू की क्लिप है और मेरी दी की बेटी आई थी घूमने, तो उसका मन किया बाल स्ट्रेट कराने का। तो यहाँ Jawed Habib में अच्छा बाल स्ट्रेट करते हैं, तो मेरी बेटी ने भी कराया था पहले फरवरी में, तो वो भी कराने गई थी। तो यहाँ पर स्ट्रेटनिंग पे सबसे पहले बाल को धुलते हैं, फिर उसको ड्राई ब्लो करते हैं और फिर आपकी क्रीम वगैरह अप्लाई करते हैं। तो किसी को भी स्ट्रेटनिंग करानी है तो वो ज़रूर यहाँ पे कराए, काफ़ी अच्छे रेंज में भी होती है। और यहाँ पर आप जाओगे तो आपको सारे रेंज वगैरह बता देंगे, साथ ही यहाँ पे आप मेकअप भी करा सकते हो, मेकअप भी अच्छा रहता है। और हेयर स्टाइलिंग के लिए तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। यहाँ पे क्रीम अप्लाई की जा रही है और मेरी डॉटर ने भी hair spa लिया था। तो यहाँ पर आपको अलग अलग रेंजेस के hair spa मिल जाएंगे, नॉर्मल hair spa मिल जाएगा, लॉरियल का hair spa मिल जाएगा, मैट्रिक्स का hair spa मिल जाएगा। तो मेरी बेटी ने और स्ट्रेटनिंग जो भी हुई है यहाँ पे लॉरियल की हुई है, इसलिए सबने लॉरियल का ही hair spa लिया है। इसके बाद में hair spa की क्रीम अप्लाई कर देते हैं और जो क्रीम अप्लाई करते हैं वो वेट हेयर पे अप्लाई करते हैं, मतलब कि गीले बालों पे अप्लाई करते हैं। उसके बाद में आपको हेड का बहुत अच्छा मसाज दिया जाता है, जिससे बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है और बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। इसके बाद में स्टीम की मशीन होती है जिसमें सर को डाल देते हैं ताकि बाल को अच्छे से स्टीम मिले और इससे बाल हेल्दी रहते हैं। तो अगर आप घर पे भी spa करना चाहें तो आप कर सकते हैं। साथ ही एक बेसिक hair spa का video मैंने शेयर किया, आप चेक कर सकते हैं। एंड हाँ, अगर आपने बालों में कोई ट्रीटमेंट लिया है तो आपको ज़रूरी है hair spa लेना पर मंथ। तो मेरी बेटी ने हेयर ट्रीटमेंट लिया था हेयर स्ट्रेटनिंग का, तो वो hair spa लेती रहती है। एंड यहाँ पर फिर जो मेरी दी की बेटी हेयर स्ट्रेटनिंग करा रही थी उसका यहाँ पे प्रोसीजर चालू है। ओके, सो मैंने भी hair spa लिया था, मैंने लॉरियल का hair spa लिया था क्योंकि मैं लॉरियल का शैम्पू यूज़ करती हूँ। उसके बाद में यहाँ पे hair spa की क्रीम अप्लाई की जा रही है। जो hair spa मेरी बेटी का हुआ था सेम वैसे ही प्रोसीजर होता है। Then यहाँ पर फिर स्टीम मशीन लगा दी गई है, स्टीम बहुत नेसेसरी होता है। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि स्टीम मशीन का यूज़ कैसे होता है और hair spa के लिए बहुत नेसेसरी होता है स्टीम। अगर आप लोग ये वाली मशीन नहीं लेना चाहते या फिर नहीं अफोर्ड कर सकते हैं तो एक छोटी सी मशीन आती है, उसके थ्रू भी आप अपने बालों को स्टीम दे सकते हैं।
एंड अगर आप वो भी नहीं लेना चाहते हैं तो आप गर्म टॉवल भी लपेट सकते हैं। तो इसके बाद में फिर बालों को वॉश किया जाता है और उसको ड्राई ब्लो दिया जाता है और बालों को सेवेंटी परसेंट सुखा देते हैं, बाकी थर्टी परसेंट नेचुरली सूखता है। और Jawed Habib की सर्विसिंग भी बहुत अच्छी है। यहाँ पे आपको अच्छे अच्छे हेयर ट्रीटमेंट्स मिल जाएंगे, साथ ही आपको फेस के भी अलग अलग ट्रीटमेंट मिल जाएंगे। एंड अगर आपको फेस के अलग अलग ट्रीटमेंट कौन से हैं जानना है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसे कंटेंट देखने हैं। तो आप बाल देख सकते हैं, hair spa से क्या होता है, एक एक बाल आपके अलग हो जाते हैं, साथ ही क्वालिटी इंप्रूव होती है।